नमस्कार मीत्रों वर्चुल कास्रूम ट्रेनिंग में आपनू हार्दिक स्वागत छे ओटोंबाइल ग्रूप अंतर गत आपने आज एक नवीन लेशन विसे सीखी सु आधनू जे टोपिक छे ओटोंबाइल माटे लेके आपना माटे त्यक्निकल माटे खुब अगत्यनू छे जहरे भी कोईपण वस्तो आपने रिपेर करिये एंजिन रिपेर करिये त्यार बाद एने एसेंबल करवानू होए एसेंबल करू खुब अगत्यनी प्रोसेस छे एसेंबल करू माटे केटलाइक प्रकाना स्पेशल टूल्स स्पेशल गेज नूँ उप तो आ प्रोसेस भी चे आपने स्टेप बाइसे भागा जोता रही शुक्या एंजीन एसेंबल कर रही चे अने अन्य आमाटे केवा प्रकार ना टूल्स आने गेज ना उप्योग आप ने करी चे सव प्रतम आपने एंजीन एसेंबल करवा दर्मियान केटला प्रकानना टुल्स जरूरी छे ये टुल्स ने आपने जोडे राखी सु सु एवु ना थाओ जो ये के आपने असेंबल, एंजिन असेंबल करतो यह दर्मियान, आपने एक एक टूल्स सोध्वा जीए, आपने जारे पन कई काम करिए, असाद कोही मेंटेनन्स करिए, तिये दर्मियान आपने ज़रूरी होए, ति दरिक प्रकान नूँ लिश्ट बनावी, दरिक प्रकान ना टूल प्लायर, स्क्रूड्राइवर, बोर डायल गेज, पिस्टन रिंग कॉंप्रेसर, वाल स्प्रेंग लिप्टर, टॉर्क रेंच, फिलर गेज, और ओईल केन, आटला प्रकार ना टूल्स अपने एंजिन एसेंबल करती हो खते, खुब अगत त्याना ना खुब उपियोगी छे त्यार बाद, एंजिन एसेंबल करती हो खते, केवा प्रकार ना मट्रियल नी जरूर पड़े छे, एंजिन पना आपने जोड़े राखी सू, जेती आपने काम करवां, आथ वा तो एंजिन एसेंबल करवां मां सरड़ता रहे, यह मां छे एंजिन पैकिंग सेट, घासके से एंजिन एसेंबल करवां माटें, एक केना स्टेन्डर ब्लोक गोटीचल वेीर, सब्सक्रेश कपा खो क्वाहित अने जे सिलेंडर ब्लोक स्टेंड हो चे ए स्टेंड उपर अपने उल्टी अवस्ता मां मुखी सु जे थी करी आपनाने काम कराव मां एजी रहे आएक अनी प्रोसेस चे त्यारे बाद क्रेंक वेब मां तथा तो में जनरल बेरिंग केप मां बेरिंग सेल्फ फिट करी शु यह जे यहनी क्रेंक वेब छे में जनरल बेरिंग आपने केप फिट करवानी जे योग्या जग्या शाप करें बाद तेरे ओड़े लुब्रिकेट करें बाद आपने यहमां फिट करी शु बेरिंग सेल्फ उपर लुब्रिकेटिंग उइल लगाओ यह कोई भी पार्स आप युग्या पोजीशन मा बिशराडवनी होई जे बने एन्ड भादी चैक करी लेवना क्रेंक उल्टू फिट ना थाई जही रही चैग जग्या शाप में यह व्यग्या सीट उपर बिशऱाडवनी है बेरिंग इपना बोल्त ने युग्या क्रमा युग्या टॉक्थि टा तो था योग्य ट्रॉक थी, में तरह आपने श्पेशल तूल्स तरीके ट्राइच ने उप्योग करेंजुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु यारे आट बोल टाइट करता जाओ ते दर्मेन आपने क्रेंक शाप नी एंड प्ले पन चेक करने रहे से एंड प्ले वदू ना हुई जो एंड प्ले वदू हसे तो आगर नुक्सान था से अथवा तो एंजीन प्रफॉर्णस आपी सकसे नहीं क्रेंक शाप फ्री फर्वी जुए आज कैप टाइट करया बाद क्रेंक शाप चेक करता रहानू क्रेंक शाप जो जाम ना रही जुए क्रेंक शाप फ्री फर्वी जुए तैमिंग तैमिंग कवर फ्लेंज फीट करीशू तैमिंग कवर फ्लेंज फीट करीशू तैमिंग कवर अपने फ्रेल चेक रहा है जो योग्या टोक्ति आपका टाइड करवानी हो जे जन्र बुशिंग करीज है करें चक्शाफ एंड पलेज चेक करें लिए जो एंड पलेज वद्दू हो तो आपने वाशर मुकी एंड पलेज घटा डिवाद आगड रियर ओईल सील ले ओईल रि तो तैने फिट करीशु फ्लाइवील फिट करें si, जोग्य टॉक्धी टाइड करोurgMS अबैंने यजैया आप्टें तोपह टोर्क मांकी करीशु अब टिया बात्यों किक अधे ऊप्यों करीशु सिलेंडर बोरु मां पहला सिलेंडर बोर्ड स्वाच्छ कपलाबडे साप करी तया बात यमां ओएलिंग करीसू ऐलिंग कर वाती जारे पन अधर पिस्टन अथवा तो डाखल करीसु त्यारे यमां स्क्रेच न आपड़े पिस्टन इजी ली ली अधर डाखल थाई सके पिस्टन उपर oil ring और compression ring मित्रों कु खूआ उपल में फिट्के अधना फृकत सवा मैं नेयाक है में में प्रिक पिश्टं नमिक्षण प्रिक भूराम में प्रदनियर को स्वाइन नेमना फुल तुर स्षेश्टों रिपन रिंग्न उप्यों करता होसी मैं रिधिव के त्या रिपन उपयों अग्येयरित और फिट करता हो वह है, तरह बाद पिश्टन और कन्येक्टिंग रोड to्यमाद पिश्टन ती सीलेंड़ाने कीक्षि ऐ। त्यावाद पिस्टन ने आपने कनेक्टिंग रोड साथे जोडी हो, जे स्मॉल एंड पिस्टन साथे जोड़ुआ भाने पिस्टन रिंगों पिस्टन उप्पनी पाजु फिट करवाने भाजुए अने ते फिट करया बाद तेने आपने शिलेंडर मा धिये दिरे दाखल ने योग्यस टॉक्ते करो मीत्रो जे बीगन ब्लोग मा फीट था जए बेगेंड बेरिंग कैप छे उन्य नट बॉल पना आपने योग्यस क्या टॉक्ते कर वहाल जारे भाद क्रेंड फ्री फर्री और चेक लिए जारे पना अपने थोड़ी प्रोसेस तो थोड़ी लेजान लुटती ना दिने यह अपने चेक करता रहानों होनु होजे त्यार बाद oil pump ने crank case मा fit करो त्याई बाद oil pump assembly होजे ए crank case मा fit करवाई होजे में त्याई ओईल pump, oil pressure उत्पंग कराओं माटे याथ वी लीड माटे अंजीन ना बाग शुदी पहुचलामों माटे ऑपंप उपयोग थतो होगी, उप्योग में आपने क्रेंगीश में फिट करीशू। ऑपंप ना आगण भाग साथे ओएल श्ट्रेनः फिट करवानु वहान। आपने फिट करवाना हो जे आइडल गीर ने बोल्ट नी मदद थी फिट करवाना हो जे इडल गीर ने योग्या बोल्ट वड़ी फिट करवाना हो जे तता योग्या वाल टाइमिंग मेड़ो आ घीर आपने लो फिट करवाना हो जे टाइमिंग कवर ने टाइमिंग बेक प्लेट साथे फिट करो क्रेंग पुली बेसाड़ी और तेने सेट स्कुरी ने योग्या टॉक्थी टाइड करो टाइमिंग कवर ने टाइमिंग बेक प्लेट साथे आपने फिट करीशू आने क्रेंक पुली ने बेस आड़ी सु, तयार बाद तेना सेट स्कूरी ने योग्य टोक थी टाइड करी सु तयार बाद ओयल प्रेसर रिलिफ वाल फिट करवानु वह जा मित्रो ओयल प्रेसर रिलिफ वाल जारे एंजीन मा वधु परतु ओयल नू प्रेसर थे या ते दर्म्यान प्रेशर ने रिलीप करवाँ माटे नुँँँँजे वद्धाना प्रेशर ती जो ओईल आवी है एने फरी पाच्छु ओईल चमबर मा लई जतुँँजे यह पन खुब घत्यनों पार्ट्स याने योग्यरी ते फीट करवानुँँजे सिलेंडर हेड माँ वाल ने वाल स्प्रिंग साइट फीट करी लोग करवानुँजे मित्रों अवे सिलेंडर हेड नुजर भी एसेंबल करेता है तेना वाल वाल स्प्रिंग योग्या टेंशन नी स्प्रिंग होई जिए यह स्प्रिंग फीट करता प्याला आपने स्प्रिंग ये चेक कर वानी वंवचे जो वाल सीट माँ страшिस पढ़ी अथा ते थे थां बुतानि वाल शीट यग्य जग्या उप는 मीनिद्डर हरे पारीक कहा Kahne स्वारी से शिलेंडर हिद ने इस्टरड माँ सेंबल पर पईलब me家 से शिलेंडर हिडड गास्機ta Children Head ब्लोक ऊपर जह श्छल मा सीलेंड ज़ मा स्लेंडर हेट ने खुर मृ ज़ोड श्या अट झाड talked करीशू सीलेंडर फिलश क्वर्णुक मा श्या निविष सन्फीर्णी स्लेंडर हेट खुरुच है जिए शिलेंडर ब्लोक मा ँपने खुर्णुक्न पूश्रोड हॉल मा बैसाड़ीशुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु अग्रेज इन्लेट मैनिफॉर्ण पीफटोर olur शो 19esiska श्यूदोरी मे tahun 268 लागरा वो सबने कहा कि ऐसी शोर को साइल श मेली इंकत्वरी इंडले ऐसे चाहती झाहती थोर इन्लेट मैनिफद इपत्व focus उपक्या जड़ मते जरू है हैं टेज में तो इंजी नो एक्जोस्ट बाहरे एक्जोस्ट मेंजी ज्वार कलिए तेहे चेंग पनुएअगकरों कौई प्रकार्थนmani पहिसे हवारें। अथा तो नौ प्यकिंग नाकू हीता वार रही जी इनलेट मैनिफॉल अने एग्ज़ोस्ट मैनिफॉल जारे बनने एसमली फीड करें तेरे तेला प्यकिंग अथा जम्छेट बडली नाकू बडली उसारू ते अरे बाद वाल्ल क्लियरंस अज़ेश्ट करवान वही जे एड अपने ऐप केटली राखवी ये भी मैन्यूल जेते मनिफक्चर ने मैन्यूल पर डिपरेंग करतु हो जे क्या नी गयाप केटली हो जे तो आपने ए प्रमाण एनुँ गयाप एडजस्ट करें त्यार बाद आपने ंउपर फीड करी है तया बाद फो जाईने आपने अपने प्रोपर फीड करी है। आ फिट त्या बाद मित्रो अपने अवे वाटर पंप फिट करीशु वाटर पंप नो अपने ख्याल हो जिए कि वाटर पंप ए कुलिंग सिस्टम नो प्रकार छे आचा एक भाग छे अनु जे रैटर नुप पाणी जने प्रेसर ते एंजिन ना दरेक भाग शुदी पौचल झाइन्जिन ने कुलिंग मा एफिशंसी मा वद्दा वुठतो हा तो हा अजी त्याआर बाद मित्रो थ्रमोंस्टेड मा फिट करीशní लेए थ्रमोंस्टेड हॉसिंग में तरमों फिट पोजिसण अठोव चेक रेए यसो जो रआमोस्टोटेड वाल चौलें ना उय तो ख इन्जीन निर्दीर और पायपया चारते हैं, आ स्पाइस्थेन स्पयफ़े दा है, आ से इन्जीन निकिएजंदव धीचाँ, एफिशेंसी मापन गटाड़ों थाई सकें ये इनले फिंस संग नो ख्याल राकि उग्य रिति अने आपने हुआ एक है एक करेंजिकाने उ स्यमुर्भ श्यायर पार सुमां पड़े सब्सक्राइट बर्सक्राइट सभाख चाहिए भाधियर मतले काङ़ तुनि पत्रेट आपक्ने पम्राइट ह rehabilitation के काइट पम्राइट होजी, हैं ने खहा ने ओल्ड पार इतने अग्रेक्छ योग यो टेंशन दे ताइड करी ईया शीलेंडर ब्लोक बहुतिया था इंडरे क्षक्छ मेटनेटर पूली त्रणे पूली एक जब्याल द्वारा फिट थती हो है अने फिट करें पची तेनु टेंशन योग्या राखी सु वदू टाइट पन नहीं राखी आने वदू लूस पन नहीं राखी ज़े स्पेसिपाई हुआ ए प्रमाने आपनु टेंशन एड़्यस करी सु त्यार बाद ए किना सिस्टम ए एंजिन नो अगत्य नो भाग छे एना कमबस्चन मा जे हवा शूद्य थाई और पची एंजिन मा मोख लेजे तो आपने एंजिन ना उपड़ना भाग मा एर क्लीनर एसेंबल करी शु ए फिट करता पहले आपने एर फिल्टर जे अंदर होई चेक करी लेश जेती एना परफोमास मा घंणों फर्क पड़तो हो शे त्यार बाद एनी एग्जोस्ट पाइप एक्जोस्ट मैनिफॉल साते आपने एक्जोस्ट पाइप साइलेंसर और तिल पाइप आ त्रणे वस्तूनों जोडाण करी सु जेती एक्जोस्ट मैनिफॉल मा ती जे exhaust सिस्टम् Jasonuko फ्लिट्वी Dion कि टांट करिए ट्याइक्प ट्याइधर बाद F5 घऊंथ बाएक्पांप फिछ्टिबविध साथे फ्यूल फिड्पूम फ्युल फिड्पम प्यूल अपन स брप ल prosecution जोलान करी अपर उंठ 가지고 जुडान करी तो birthdays aft под 59amosIK लीक पन ना हुआ जीए तो यहने आपनो जोडाँग करीशु तेर बात फ्यूल फिल्टर नू ए फाइपसादे जोडाँग करीशु आँ फ्यूल फिल्टर पण जारे अपने यंजिन अवर्रोल करी नी एसेंबल करता हो तैद्यिंग फ्यूल फिल्टर पण नौद नाखु जेदी परफोंश भना फर्क परते हो तों कि और झोले झोले फाइपाइपंप्ने फिले इंजेक्टर नूँ जोड़ां कि उजब लोड शर्न करी सके हैं, वी मच्बूत पाइप जई से, त्या बाद ओरफ्लॉ प्राइप जड़ां करी सु, मित त्या बाद एंजिन थी ओरफ्लॉ प्राइप फ्यूल टेंक सु तू दि जटी होई प्रवाणे आपणे फित कर्वानु जेक हूँ आज यह तेट है योग्य कंडिसने मां चेक है कर्या अपने फ्लाइवील आपने फ्लाइवील ना दाता अपने फ्याद में आपने फित कर्वानु जेक है आ खास मित्रों ध्यान राग जो आज ए टीथ हो अचे दानताय लेके टीथ आ टीथ योग्य रिते मेस तवा जुए अना मेस था ए प्रमाणे आपने आने फिट करी सु त्या बाद बैटरी आने स्टार्टर मोटर वच्चे नू जे स्टार्टर स्विच नू जोड़ान चे ए मित्रों के स्टार्टन सर्कीट के बाए इस्टार्टन सररकीट आपने पूरी रिइसो बैटरी थिऊ मारी मो ernी वच्चे च्टार्टर मोटर सुन्दी नी जे अ वैरिंग होच्चे एम उगय जगए जोड़ान भी कर रिइसो जेत्वेमास तो अपने श्ची नसजल एसा शे आपने यूज करी सु त्यारे डिस्चार्ज थावानों प्रोब्लेम रहा ज़िए ते दर्म्यां चार्जिंग सिस्टम होजे एपन कारीरा थोवी जरूरी ज़िए ते माटे आपने जोडान ऐल्टानेटर साधे करी ज़िए अन्न ऐल्टानेटर नुवर्क सु ज़िए ए बै त्यारे बाद टेंप्रेचर गेज जोडान करी सु त्यारे बाद टेंप्रेचर गेज जोडान करी सु त्यारे बाद एंजिन साथे टेंप्रेचर स्वीच अने टेंप्रेचर गेज जोडान करी सु जेदी टेंप्रेचर गेज दवर आपने एंजिन नू टेंप्रेचर जा मा फ्यूल भरीशु आन्ने फ्यूल भर्या पची आपने ट्यमा थी एर ब्रेडिंग कवांगी रहा छे काहांके जारे सिस्टम मा आपने आक्की दिससेंबल करिए आक्कों एनजिन डिससेंबल करिए दरिक पाईपलाइन खोली नाकिए आन्ने ए बदू एसेंबल करता हो ये तेट दर्मियान ए सिस्टम मा एर आवी जाएचे एले आपने फ्यूल टेक मा फ्यूल बर्या पची आनू जोडान करी आपने सव प्रतम ए सिस्टम मा आपने एर बार काड़ी लेजु एले यहना माटे आपने एर ब्रेदिंग करवानु रहेचे त्या बाद ओईल चेम्बर मा योग्य लेवल सुदी ओईल भर्वानु होई जिए ऐ फ्यूल नू जोड़ान थाया पाची मीट्रो ओईल चेम्बर मा आपणे ओईल लेवल योग्य जग्या योग्य लेवल सुदी भरीशु तेरा माटे जह स्पेसिफाइग ग्रेट छे ओउ कुलरंट एले डिश्ट्रिल वाटर अनने एक कुलरंट एक हटेस ही आओ जे यहनु नू मिस्त्रन हो जे के योग्य मिस्त्रन आपने रेटर मा भरी सुू। शीलेंडर हेड मा हीटर प्लग फिड करी त्यानू वायरिंग करवानों हो जे। मित्रों, दरैक एक सिलेंडर मां एक हीटर प्लग होग जए, घणा एंज Mins ङुआ है, अपने छीटर प्लग होग करता ही। फाकल करियुकर कsuite कि युद, आपने एंजिन आसहे के जारां परोगिकर के जारेंड आफिंतेosti करें के जबंग टνηम्लों revealing जनेकर Smash तरफ्य पहाँ शमाय जे नखी करो समय शमाय मुझाब अन्जिन ने अड रहाण सुटने आइडल सिड्मा चालू राखीशु। अने कोई एंजीन ने फर्स्ट टाइम चालू गोतार रेस्ट करवानू नती रहतु कांके एमा एंजीन ना भागोने नुक्सान थवानू भय रहे छे मित्रो आजे आपने जे सीखे आजे एंजीन एसेंबल करनी पद्धती आनो एक नानकडो वीडियो छे आपने वीडियो ड्वारा थ्री वृडियो चे तो आपने तमने यतनो अनो वद्धर मित्रो आजे फर्ट कंपनी छे एनू एंजीन अ आपने जोईसु आँ सिलेंडर ब्लोक चे मैं चार बाजू थी आनूं डय्मेंशन दिन न बतावे चारे साइल दी क्यों होई आमीत्रों क्रेंगशाप छे च्घ रिलगेंडर क्रेंगशार हो जे। ताव मदा connected road अमें फीड़ करव। उपर नी पनिटों दोगें पिस्टन फिड़ीद। अ फरी में connecting road फिड़ था जे। फरी मेंबनेक फिस्टन फिड़ करया। निचे न बागे ती, ब्लोक मा फीट करे था रहा है। मित्रों साइड कवर फ्लाइबील फीट करे। सिलेंडर हेड न बाग चे, वेंडर हेड ने असेंबल कहज़े था हाई, मित्रों बताव चे आइन आवाल चे आवाल स्प्रींग वशेर आवाल आप रोसेस ती फीट सतु आजे आप चे आप चे अएन गेम शाप चे मीतरो आज नट चे न ये गयाट अखे टाइड करवाना ओचे पुआ कि भलोक नेगां फिटVAने हो ईशायएड कावर चेइड मीत ρों आपचारा वेड़ी कावर roof आपचारा आप्सचा में ओक रॉजो घ्येड लोरिग Sono 25's сव?". अमाँ चेन छे, ऐनु टाइमिंग कवर चे तॉप कवर मेत्रो जिन टाप टप योग्य पेकिंग लगया इन पंची फिट करवानू नट छे, योग्य टफे टाइड कर से अ मित्रों कवर चे यानू कनेक्शन चे बदा आ एक जोस्ट पाइप चे एक जोस्ट मेनिफॉल आ डिप स्टिक्स चे मित्रों जे वाईल लेवल चेक करा माटे उप्योग था चे यानू आए इंजेक्टर फीट थे रिया आजे आने इंजेक्टर ना जे हाई टेंशन के बल पाइप्स आम इत्रों वाटर पंप जोई रहा चो आप वाटर पंप फीट था से आने घीर चे स्टार्टर मोटर मित्रों आ रीते जे वीडियों बता जे रीते आपने आयनो 3D वीडियो चे आप आमाने इने स्टेप बाइ स्टेप ने फीट करवान होग चे आउल्टरनेटर टाइमिंग बेल्ट मित्रों आपने आजे स्टेशल टूल्स अने स्टेशल गेज वारा एंजीन एंसंब करवानी पद्धती जोई आपने आजे लेसन मां खुब मजा आविये से नमस्कार मित्रों हवे नवा सेसन मां नवा लेसन साथे मड़ी सू आभार